मैं इस वक्त अपने नार्थेवन्यू के आवास पर हूँ और मेरा आवास महमहिम रास्टपती जी के भवन के सो मीटर की दूरी पर और यहाँ पर अभी मेरे घर पे हमला हुआ है मैं बहुत साफ तोर पे कहना चाहता हूँ भारती जनता पार्टी की सरकार से और उनके गुंडों से आप जितने चाहे हमले करवालो और चाहे मेरी हत्या करवालो लेकिन मर्यादा पुरसुत्तम भगवान स्री राम के नाम पर बनने वाले मंदिर में अगर चंदा चोरी करोगे तो एक नहीं एक हजार बार बोलूँगा ये 115 करोण हिंदूों का अपमान है ये करोणों उन राम भक्तों का अपमान है जिनोंने अपना पेट काटके प्रभुसरी राम के भव्य मंदिर के निर्मार के लिए चंदा दिया है और अगर उस चंदे में चोरी हो रही है तो बार बार उस सवाल को उठाऊंगा और चंद पत्रकार बंदूओं को नमश्कार आज मैं आपके बीच में ऐसा खुलासा करने जा रहा हूं जिसको सुनकर आपके पैरों के नीचे की जमीन खिसक जाएगी मर्यादा पुर्शुत्तम भगवान स्री राम के नाम पर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता कि उनके नाम पर कोई घोटाला और भरस्टाचार करने की हिम्मत करेगा लेकिन जो कागजात मैं आपके सामने दिखाने जा रहा हूं वो कागजात चिला चिला कर कह रहे हैं कि राम जनम भूमी ट्रस्ट के नाम पर परोणों रूपए चम्पत राम जी ने चम्पत कर दिया उनका नाम चम्पत रा नहीं नटवर लाल होना चाहिए परोणों रूपए राम जनम भूमी ट्रस्ट के नाम पर घोटाला और भरस्टाचार करने का काम किया मर्यादा पुर्शुत्तम भगवान स्री राम जिनके प्रति करोणों लोगों की आस्था है जिनके प्रति इस देश के करोणों हिंदूओं की आस्था है जिनके नाम पर एक गरीब किसान से लेके करमचारी हो या फैक्टरी में काम करने वाला मजदूर हो सब ने प्रभुस्री राम का मंदिर बनाने के लिए चंदा दिया लेकिन उन्हें पता नहीं था कि जो ट्रस्ट जिसके नाम पर वो चंदा दे रहे हैं जिस ट्रस्ट में वो चंदा दिया जा रहा है उसमें भी घोटाला और भरस्टाचार कर लिया जाएगा और ये घोटाला कैसे हुआ मैं आपको बताना चाहता हूँ एक-एक करके बताना चाहता हूँ ये आयोध्या में एक जमीन है जो गाटा संख्या 243, 244, 246 ये गाटा संख्या की जमीन जिसकी मालियत 5 करोण 80 लाक रुपए है जिसको दो करोण रुपए में कुसुम पाठक और हरीस पाठक जी से दो लोगों ने खरीदा जिनका नाम था सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी रवी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी ने हरीस पाठक और कुसम पाठक से दो करोण की जमीन खरीडी गाता संख्या 243, 244, 246 और इस जमीन खरीड में जो सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी ने खरीडी इसमें दो गवाह बने एक अनिल मिस्रा जो राम जनम भूमी के सदस्य हैं और दूसरे रिषी केस उपाध्याय जो आयोध्या के मेयर हैं ये दो लोग इसमें गवाह बनते हैं और ये जमीन जो खरीडी गई वो खरीडी गई साथ बच्के दस मिनट पर साथ बच्के दस मिनट पर पांच करौन असी लाग की मालियत की जमीन सामको साथ बच्के दस मिनट पर दो करौन रुपए में कुसम पाथक और हरीस पाथक के द्वारा बेची गई सुल्तान अंसारी और रवी मुहंतिवारी ने उसको खरीदा और ट्रस्ट के मेंबर अनिल मिस्रा उसके गवाह बने आयोध्या के मेर रिसी के सुपाध्या इसके गवाह बने पांच मिनट बाद क्या करिश्मा होता है ठीक पांच मिनट बाद ठीक पांच मिनट बाद ये जो दो करोण में जमीन खरीदी गई जिसकी कि मालियत पांच करोण असी लाख है वो जमीन राम जनम भूमी ट्रस्ट ने चंपत राजी ने साड़े अठारा करोण रुपए की खरीद ली और साड़े अठारा करोण में सत्रा करोण रुपए आटी जियस कर दिया रभी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी से खरीदा साड़े अठारा करोण में खरीदा दो करोण की जमीन लगभग साड़े पांच लाख रुपए प्रतिस सिकंड जमीन का दाम बढ़ गया हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं कोई इतनी जमीन एक सेकंड में महगी नहीं होगी लेकिन राम जनम भूमी प्रबुस्री राम के नाम पर बने ट्रस्ट में एक सेकंड में साड़े पांच लाख रुपए मेहंगी करके जमीन खरीदी गई साड़े अठारा करोंड रुपए में साड़े अठारा करोंड रुपए में और सत्रा करोंड रुपए आर्टी जी अस कर दिया गया और इसमें भी मज़ेदार बात है मज़ेदार बात ये है कि जो अनिल मिस्टरा जी बैनामा कराने में गवाथ है जो अनिल मिस्टरा जी ध्यान से सुनियेगा ट्रस्ट के मेंबर जो अनिल मिस्टरा जी बैनामा कराने में गवाथ है वही अनिल मिस्टरा जी इस जमीन को ट्रस्ट के नाम पर खरीदने में भी गवाथ बन गए जो मेर महोद है रिसी के सुपाध्या जी जमीन बैनामा में गवा थे वही ट्रस्ट के नाम पे खरीदने में गवा बन गए तो मैं समझता हूँ आज उन करोणों भक्तों को गहरी ठेस लगी होगी आज प्रभुस्री राम के नाम पर भव्य मंदिर निर्मान के नाम पर जिन लोगों ने चंदा दिया उनकी भानों को गहरी चोट और ठेस लगी होगी कि जिस ट्रस्ट पर भरोसा करके उन्हों ने करोणों रूपे का चंदा दिया प्रभुस्री राम के नाम पर वो ट्रस्ट के जिम्मदार लोग उसके पदादिकारी करोणों रूपे की हेरा फेरी कर रहे हैं करोणों रूपे का भरस्टाचार कर रहे हैं जो जमीन दो करोण रूपे में खरीदी गई वो जमीन साड़े अठारा करोण में पांच मिनट के बाद ही कैसे खरीद ली गई मुझे साफ तौर पे कहना है यह मनी लौन्डरिंग का मामला है ये भारी भरस्टाचार का मामला है मैं मांग करता हूँ देश के प्रधान मंत्री आधनी नरेंद्र मोदी जी से मैं मांग करता हूँ इस देश की सरकार से तत्काल, E.D.A. और C.B.I. के जरिये इस मामले की गहन जाच कराके जो इसमें भरस्टाचारी लोग है उनको पकड़ कर जेल में डालिये क्योंकि ये इस मुल्क के करोणो राम भक्तों की आस्था का प्रस्टन है करोणो उन लोगों का प्रस्टन है जिन्होंने अपनी गाड़ी कमाई का पैसा राम मंदिर के निर्माड के लिए दिया और उसमें ये भरस्टाचार और घोटाला किया गया और एक अजीब बात है एग्रिमेंट का टाइम और बैनामे का टाइम एग्रिमेंट के स्टाम का टाइम और बैनामे के स्टाम का टाइम जो जमीन बाद में एग्रिमेंट हुई यानि बाद में बेची गई ट्रस्ट को जो बेची गई उसका स्टाम खरीदा गया पाँच बचके ग्यारा मिनट को सामको और जो जमीन पहले रवी मोहन तिवारी ने खरीदा उसका स्टाम खरीदा गया पांच बचके बाईस मिनट पे यह आप समझ पा रहे हैं रभी मोहन तिवारी ने जो जमीन हरीस पाठक से खरीदी उसका स्टाम तो पांच बचके बाईस मिनट पे खरीदा गया लेकिन जो एगरिमेंट हुआ साड़े अठारा करोण रुपए में और इसमें सत्रा करोण रुपए पे कर दिया गया वो पांच बचके ग्यारा मिनट पे इस टाम खरीद गया यानि जो जमीन खरीदनी है ट्रस्ट को उसके लिए पहले से इस टाम खरीद लिया गया और किसी भी ट्रस्ट में जमीन खरीदने के लिए बाकाइदा बोर्ट का प्रस्ताव पारित होता है उनके संगट उनका जो ट्रस्ट होता है उसमें प्रस्ताव पारित होता है पांच मिनट में ही राम जनम भूमी ट्रस्ट में कैसे प्रस्ताव पारित कर लिया और कैसे जमीन खरीद ली तो इसलिए मैं फिर दोह रहूंगा आधनी प्रधान मंत्री जी आज पूरा सच प्रभुसरी राम के नाम पर घोटाले का पूरा सच इस देश की जनता के सामने आ चुका है उन्हें लोगों का चेहरा काला हो चुका है जिन्होंने प्रभुसरी राम के नाम पर चंदा एकठा किया लोगों की आस्था के साथ खिलवार करते हुए घोटाला और ब्रस्टाचार किया E.D. से, C.B.I. से जाच कराके इन लोगों की गरफतारी कराई है मुझे इतनी बात कहनी थी